सूप्रभाद बच्चों स्वागत है आपका आज की हिंदी क्लास में आज हम हिंदी में क्या करने वाले हैं बच्चों आज हम हिंदी में करेंगे शुतलेख ओके तो सबसे पहले आप अपने हिंदी नोटबुक निकालेंगे उसके बाद आप शुतलेख करेंगे शुतलेख याने की ध्यान से सुनकर लिखना तो आपका शुतलेख का प्रेशन है प्रते के दो दो शब्द लिखो यहाँ पर कुछ वर्णों के साथ उ की मात्रा का प्रयोग किया गया है माम आपको इनसे शुरू होने वाले शब्द बोल करना है ओके तो पहला वर्ण है प प के साथ उ की मात्रा जोडने पर बनता है पू और पू से जो शब्द आपने लिखने हैं वो है पू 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 पूरा पूरा अगला शब्द लिखेंगे पूरा के बाद पूरब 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 जो है वो एक दिशा होती है जिस दिशा से सुरज निकलता है सुरज हमेशा पूरब से निकलता है और प के बाद अगला वर्ण है फ प के साथ उ की मात्रा जोडने पर बनता है फू फू से शुरू होने वाला जो शब्द है वो है फू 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 तो यहाँ पर आपने लिखना है फू ल फू और फूल के बाद जो अगला शब्द है वो है फूल दान फूल दान पहले फूल फिर फूल दान उसके बाद फ के बाद अगला जो वर्ण है वो है ब और ब परू की मात्रा लगाने पर बनता है बू बू से शुरू होने वाले शब्द आप लिखिए ठीक है ध्यान से सुनिये और फिर लिखिए पहला शब्द है बू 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 ब मैंने आपको बताया कि अढ़ह के नीचे बिंदी आती है पहले ढ़ह लिखेंगे फिर बिंदी लगाएंगे जिससे वो अढ़ह बन जाए ब, उ, अढ़ह, बूढ़ह, बूढ़ह के बाद जो अगला शब्द लिखेंगे वो है बूटी, ब, उ, ट, इ, बूटी, बूटी आने की दवाईया, औशदी, ओके इसके बाद अगले जो वर्ण है, उनमें पहला वर्ण है, ब के बाद जो आता है भ, और भ के साथ उकी मातरा जोडने पर बनता है भू अब भू से आपने शब्द लिखने है, ठीक है, तो भू से जो पहला शब्द लिखोगे वो है भूप, भ, उ, प, भूप मेंस राजा, भूप मेंस राजा लिखेंगे भूप और भूप के बाद अगला शब्द लिखेंगे भूख भ, उख, भूख भ के बाद आते हैं अगले वर्ण पर अगला वर्ण है म, म के साथ उ की मात्रा जोडने पर बनता है मू और मू से शुरू होने वाले शब्द हैं मू, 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 रत म, उ, र, त, मूरत मूरत के बाद अगला शब्द लिखेंगे मू, ली मूरत और मूली अब म के बाद आता है ल अब हम ल के साथ उ की मात्रा जोडेंगे उ की मात्रा जोडने पर क्या बनेगा लू, और लू से शुरू होने वाले शब्द है ल, उ, ट, लिखें बच्चों लूड, ओके, और लूड के बाद आप लिखेंगे लूडना, ल, उ, ट, न, आ लूडना, लूड, लूडना उसके बाद आता है श, ध्यान से सुनिए मैं क्या बोल रही हूँ श, और श, परू की मात्रा जोडने पर बनता है शू, श, उ, शू, और शू से शुरू होने वाले शब्द हैं श, उ, र, शूर, श, उ, र, शूर, और शूर के बाद लिखेंगे शूल, श, उ, ल, शूल मीन्स कांटा और शूर मीन्स वीर श, के बाद अगला वर्ण है स, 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 सपेरे वाला स, और स के साथ उ की मात्रा लगाने पर बनता है सू, और अब सू से शब्द लिखेंगे, सू से पहला शब्द है सू, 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 सूरज, सू, र, ज, सूरज, और सूरज के बाद अगला शब्द लिखेंगे सूरत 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 ओके बच्चों तो ये थी आपके डिक्टेशन जिसमें हमने पू, प, वर्ण के साथ उ की मातरा का प्रयोग किया फिर ब के साथ किया भ के साथ, म के साथ ल के साथ, श के साथ और ह के साथ उ की मातरा का प्रयोग किया उनका सही उचारण जाना और फिर उनसे शुरू होने वाले दो शब्दों से आपने शब्द सुनकर लिखे अब आपने इन शब्दों को अपनी नोट बुक में ध्यान से लिखना है बिना कोई गलती किये और अच्छी है इन राइडिंग ठीक है बिच्छों धन्यवाद पिर मिलेंगे अगली क्लास में